रेकॉर्ड करें अपना वीडियो नोजोट ओपर और दिखाएं अपना हुनर अपना नमस्का निरा नाम कृष्णा है और मैं इंदोर से आया हूँ और आज मैं जिस कविता पे बोलने जा रहा हूँ उसका जो विशे है वो एक ऐसा विशे है जो अक्सर हम नजर अंदास कर दें हैं हमने अक्सर सुना है लव के उपर हमने कविताय सुनी है मौता पिता सिपाधी हर चिस्ते पर ये विशे है गरीबी तो उसके मैंने कुछ लिखा है आशा है आप लोग बहुत ध्यान से सुने को क्यूं फक्र से सर उंचा हो जाता है उनको बे नाम बुलाने से और एक किस बात का सुख मिल जाता है उन गरीबों का दिल दुखाने से यूं तो अपनों के लाखो पुला देते हो फिर क्यूं किसी गरीब की मेहनत का पैसा काट कर उसकी एक वक्त की रोटी चुरा लेते हो करके मेले अपने दोनों हाथों को वो बुनते तुम्हारे मेलों का संसार है फिर क्यूं क्यूं मीच कर अपने ही आँखों को सबके मुख से सुनते तुम्हारा गुंगाने है गरीबों की इज़त करने का मतलब खुद की इज़त का कम होना नहीं होता यू जिल्लत की तखत पर बद्दुआओं की चादर पोड़ कर सुख चैन सक भी सोना नहीं होता कहते हैं कि बज़र्गों और गरीबों की दुआओं में कुछ असर जरूर होता है जो उनके आशिरवाद का हर एक कत्रा उस इश्वर के द्वार मनजूर होता है केवल कद उचा होने से इनसान बड़ा नहीं हो सकता अरे अगर किसी का दुख भी न समझ सके तो महस कुछ पैसों से कोई अपने पैरों पर यूँ खड़ा नहीं हो सकता अरे नफरत सी हो जाती है उन लोगों से जिनके पैरों में घमन के पाजेब खनकते हैं नफरत सी हो जाती है उन लोगों से जिनके पैरों में घमन के पाजेब खनकते हैं कदम कदम पे एहिंकार चलगते हैं दुख होता है क्योंकि उनकी आपों में तो माबाब के संसकार चलगते हैं नजाने तू किस बाग का घमन करता है ये तो कल्यूग है हीरे को माटी के भाग विखते देखा है अरे पत्थरों की क्या बात करें यू तो हमने लोगों का इमान विखते देखा है और जाते जाते में इस कविता से हटके इस प्रतियोगिता से हटके कुछ बात आप कहना चाओ मैं कुछ लएने हैं और आश्यकरम ये बात आपके जहन में कहीं न कहीं कुछ घर कर चाहिए अगर सब की दिल से इजद करते हो तो इंसान हो तुम अगर सब की दिल से इजद करते हो तो इंसान हो तुम अगर सब तुम्हारी दिल से इजद करें तो मेरे दोस्त रब काई हसीं पहगाम हो तुम